आज यहाँ पे आए हुए सभी योगा टीचर्स, टीटी सेक्रेटरी, दिप्सरू के वाइस चांसलर साहब और सभी भाइयों बहनों, आप सब लोगों को मेरा नमस्कार, सबको मेरा प्रणाम। Delhi सरकार ने पिछले सात साल में गवर्नेंस के क्षेत्र में कई नए नए एक्सपेरिमेंट्स किए, सफल एक्सपेरिमेंट्स किए और उनकी चर्चा देश में विदेश में कई जगह हो रही है। शिक्षा के क्षेत्र में खूब सारे एक्सपेरिमेंट्स किए, हैप्पीनेस क्लासेस, एंटरप्रेन्योरशिप क्लासेस, देशभक्ति क्लासेस, स्कूल बहुत अच्छे किए। स्वास्थ्य के क्षेत्र में खूब सारे एक्सपेरिमेंट्स किए। बिजली के क्षेत्र में ये लोगों को यकीन नहीं होता, यहाँ चौबीस घंटे बिजली आती है और मुफ्त बिजली आती है। कई सारे अब तीर्थ यात्रा पे लोग जा रहे हैं, पहली बार ऐसा हो रहा है। सो आज एक और नया किस्म का काम Delhi सरकार करने जा रही है। हमने Delhi में अस्पताल खूब बनाए, मोहल्ला क्लिनिक खूब बनाए, पूरी एक स्वास्थ्य व्यवस्था ऐसी की है कि अगर किसी को कोई भी बीमारी हो Delhi में, आपको पैसे की चिंता नहीं करनी, छोटी खांसी से लेके और बड़ी से बड़ी सर्जरी सत्तर अस्सी लाख रुपए की भी होगी तो Delhi सरकार आपका सारा इलाज मुफ्त कराती है। लेकिन आज हम जो एक्सपेरिमेंट करने जा रहे हैं, जो जो चीज़ शुरू करने जा रहे हैं, हम चाहते हैं कि लोग बीमार ही ना हों। बीमार क्यों हों? बीमार होंगे तभी तो अस्पताल जाना पड़ेगा। लोग बीमार ही ना हों। योग भारत की देन है, पूरी दुनिया को भारत ने योग सिखाया और भारत की देन है। पूरी दुनिया में बहुत सारे लोग तो योग करने लगे, लेकिन अपने देश में हम आम जिंदगी में जीते हुए योग नहीं करते। और योगा से आत्मा, मन, शरीर सब स्वस्थ रहते हैं। आज की आपाधापी की ज़िंदगी में इतनी ज़्यादा स्ट्रेसफुल हो गई है लाइफ। हम सुन देखते हैं किस तरह से रोड रेज होता है, लड़ाई हो जाती है सड़क के ऊपर, इसका थोड़ा थोड़ा सा स्कूटर उसकी कार से टकरा गया, लोग लड़ पड़ते हैं। शांति नहीं है, मन के अंदर शांति नहीं है, बहुत ज़्यादा आदमी बेचैन है अंदर से, अस्वस्थ है, शरीर भी स्वस्थ नहीं है, मन भी स्वस्थ नहीं है, आत्मा भी स्वस्थ नहीं है। ऐसे में योग बड़ी मदद कर सकता है। ऐसा ऐसा नहीं कि आज कल से योग क्लास शुरू होगी और परसों से फिर सारी शांति शांति आ जाएगी, ऐसा तो नहीं होने वाला। लेकिन एक शुरू होगा, एक शुरुआत होगी, धीरे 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 समाज में परिवर्तन ज़रूर दिखाई देगा। जब स्कूलों के अंदर हमने हैप्पीनेस क्लासेस शुरू की थी हमें भी नहीं पता था कि इतना ज़बरदस्त परिवर्तन बच्चों के अंदर आने लगेगा। हर स्कूल के अंदर 45 मिनट की हैप्पीनेस क्लासेस होती हैं, उसमें थोड़ा मेडिटेशन सिखाते हैं, थोड़ा वैल्यू सिस्टम सिखाते हैं। बच्चों का मन शांत होने लगा है। उनके पेरेंट्स ने बताया कि बच्चों का मन शांत होने लगा है। मैं समझता हूँ कि जब योगा क्लासेस शुरू होंगे और जो जो लोग उसमें योगा क्लासेस में पार्टिसिपेट करेंगे, उनके भी जीवन में वो शांति महसूस करेंगे और उनकी बीमारियाँ कम लगेंगी, जो बीमारियाँ हैं वो ठीक होनी चालू होंगी। सो मुझे आज बेहद खुशी है कि ये कार्यक्रम शुरू हो रहा है। योग क्यों नहीं करते लोग? मैंने बहुत लोगों से पूछा। सबसे बड़ी दिक्कत तो होती है कि योग सिखाने वाला कोई नहीं है उनको। कौन सिखाएगा योग? और अगर योग सिखाने के लिए कोई टीचर रखे हैं तो टीचर बड़े महंगे हैं, तो टीचर रखने के लिए पैसे नहीं हैं। फिर डिसिप्लिन नहीं है, एक दिन कर लिया, दो दिन कर लिया, फिर छोड़ देते हैं। सो उन उन चीज़ों को देखते हुए फिर हमने ये योगा क्लासेस शुरू करने की दिल्ली की योगशाला ये कार्यक्रम शुरू किया कि भाई टीचर हम देंगे, आपको पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, आप 25 लोग इकट्ठे हो जाओ, 25 लोग इकट्ठे होके हमें मिस्ड कॉल मारो, नंबर nine zero one three five eight five eight five eight, इस नंबर पे मिस कॉल मारो। अगर आप 25 लोग इकट्ठे हो, आप अपनी जगह ढूंढ लो, आपके घर के सामने कोई पार्क है, आपका कोई कम्युनिटी हॉल है, जहां आप योग करना चाहो, आप योग जगह आप दे दो, जगह आप ढूंढ लो, 25 लोग हो जाओ और टीचर दिल्ली सरकार देगी, टीचर का कोई खर्चा नहीं होगा। तो ये कार्यक्रम शुरू किया और मैं समझता हूँ कि आ, लोग बड़ी संख्या में इसमें भाग लेंगे। आ, ये हम लोगों ने कॉन्सेप्चुअलाइज किया था इस साल के शुरू में, फरवरी के महीने में हम लोगों ने शुरू किया, फिर बजट पास किया और मुझे लगा था उस टाइम कि कम से कम 2-3 साल लगेंगे, टीचर्स को ट्रेन करना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा, वो करना पड़ेगा। मैं खासकर से डिप्सरू के वाइस चांसलर साहब को और पूरी टीटी टीम को बहुत बधाई देना चाहता हूँ। उन्होंने इतने कम समय में, महज 10 महीने, 10 महीने भी नहीं, अप्रैल में एक्चुअली इन लोगों ने शुरू किया था, 8 महीने के अंदर इन्होंने इसको कार्यान्वित कर दिया और आज मिस्ड कॉल नंबर जारी किया जा रहा है। लगभग 400 टीचर्स हमारे तैयार हो चुके हैं। मिस्ड कॉल नंबर पे जो भी मिस्ड कॉल मारेगा उनको हम टीचर्स प्रोवाइड करेंगे। जनवरी के महीने से ये कार्यक्रम शुरू होगा और मैं समझता हूँ कि शुरू में 20,000, एक क्लास में 25 लोग अगर हों, ज़्यादा हों तो और भी अच्छा है, कम से कम 20,000 लोग इस कार्यक्रम के ज़रिए योगा करना शुरू कर देंगे। तो मैं दिल्ली के लोगों को बधाई देना चाहता हूँ, बहुत शानदार कार्यक्रम ये शुरू हो रहा है। आ, मैं समझता हूँ ये पूरे देश में अपनी किस्म का पहला कार्यक्रम है। सो जैसे दिल्ली में मोहल्ला क्लिनिक बने तो अब दूसरे राज्यों ने भी बनाने शुरू कर दिए, दिल्ली में बिजली फ्री हुई तो अब दूसरे राज्यों ने भी शुरू कर दी, दिल्ली ने तीर्थ यात्रा करानी चालू की तो दूसरों ने भी शुरू कर दी। अब मैं समझता हूँ कि दिल्ली ये योगशाला शुरू कर रहा है तो बाकी पूरे देश के अंदर भी इसका देखा देखी योगशालाएं जरूर शुरू होंगी और योग जो है वो लोगों के घर घर तक पहुंचेगा। पूरी दिल्ली के लोगों से अपील करना चाहता हूँ, आपको मौका मिला है, अब आपको कुछ नहीं करना, बस एक मिस्ड कॉल मारनी है और इंश्योर करना है कि रोज़ सुबह उठ के योगा की क्लास में ज़रूर पहुंच जाएं। मैं समझता हूँ 25 लोग अगर होते हैं तो एक दूसरे का एक वो होता है, रोज़ सुबह कोई उठेगा उसको फ़ोन करेगा चल तैयार हो गया निकल रहे हैं, तो एक दूसरे का प्रेशर होता है, उस प्रेशर से लोग कर लेते हैं योगा। तो सब लोग इसमें योग में पार्टिसिपेट करें, सब दिल्ली वाले स्वस्थ रहें, खुश रहें, ऐसी मेरी प्रभु से कामना है। बहुत बहुत शुक्रिया।